yogi adityanath pm modi के उतने खास नहीं जितने अमित शाह। ऐसे में सवाल वाकई में बनता है कि क्या yogi adityanath मोदी के लिए खतरा बन सकते हैं? तो देखिए, yogi adityanath मुखर स्वभाव के आदमी हैं। वो जब भी बातचीत की जाती है वो अपनी मुखरता से बात को रखते हैं, चाहे वो सदन हो, चाहे वो पब्लिकली हो, चाहे वो किसी डिबेट शो की बात हो, हमेशा से yogi adityanath अपनी बात को स्पष्ट रखते हैं। जितनी विपक्षी पार्टियां थी वो लगातार समाप्त होती चली गई। समाजवादी पार्टी जो कभी उत्तर प्रदेश में जानी मानी पार्टी हुआ करती थी, सबसे बड़ी पार्टी मानी जाती थी, आज वो समाप्ति की ओर जा रही। तो ये अपने आप में सवाल खड़े करता है। हालांकि इसमें एक बात ये भी आती है कि
नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9NEWS और स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम सिंहासन 2024 का। में इस 2024 के सिंहासन को पाने के लिए सभी पार्टियां लगातार अपनी मेहनत जोरों शोरों से कर रही हैं। यहां पर देखा जाए तो कहा जाता है कि अगर दिल्ली में सत्ता बनानी है तो उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से ही आता है, यानी रथ UP का और कुर्सी दिल्ली की, ये कहा जाता है। लेकिन क्या इस बार भारतीय जनता पार्टी के लिए अन्य राज्यों के साथ साथ क्या UP जीतना इतना आसान होगा? क्या उत्तर प्रदेश में फिर दोबारा सेंधमारी करना इतना आसान होगा? बात करें 2019 के आंकड़ों की तो यहाँ पर 80 लोकसभा सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, जो सबसे अधिक लोकसभा सीटें हैं पूरे देश के राज्यों की देखी जाए तो। और यहाँ पर 80 में से 62 सीटें अकेले यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी जीत जाती है। दस पार्ट, दस सीट यहाँ पर बीएसपी जीतती है, 6 सीट सपा के खाते में आती है और बाकी जो सीटें हैं वो अन्य के खाते में जाती है। लेकिन क्या इस बार इस रिकॉर्ड को दोबारा यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने चेहरे पर दोहरा पाएंगे या फिर इसमें थोड़ा साथ यहाँ पर बाबा yogi adityanath का भी चाहिएगा? क्योंकि 2019 में देखा जाए तो उनकी सरकार उस समय तीसरे साल में थी और लगातार उनका जो बुलडोजर वाला एक्शन था वो UP के दिलो दिमाग में छाया हुआ था। UP की जनता लगातार बाबा बाबा का नाम ले रही थी। लेकिन 2022 के बाद परिस्थितियां बदली, जब यहाँ पर कोविड आया, कई सारे मुद्दे यहाँ पर खड़े हुए, कई सारे UP के नेताओं के लोगों पर आरोप लगे, बीजेपी के नेताओं पर यहाँ पर कई कई आरोप लगे और बाबा की छवि लगातार धूमिल होने लगी। हालांकि अभी भी एक धड़ा यहाँ पर उनको बिना किसी शक के, बिना किसी भेदभाव के काफी समर्थन करता है, काफी प्यार करता है। लेकिन यहाँ पर देखा जाए थोड़ी बहुत पॉपुलैरिटी तो यहाँ पर UP में बीजेपी समेत यहाँ पर yogi adityanath की घटी है, क्योंकि उनके बुलडोजर वाले फैसले अब हर किसी को पसंद नहीं आ रहे। जिस तरीके से उन्होंने कृष्ण जन्मभूमि पर बयान दिया, ज्ञानवापी पर ज्ञान, यहाँ पर बयान दिया, वो अब किसी को पसंद नहीं आ रहा। यहाँ पर राम मंदिर बना, 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा हुई और उसके बाद लहर बदल गई। लेकिन एक बयान यहाँ पर आपने सुना होगा यहाँ पर yogi adityanath का, जो उन्होंने अभी विधानसभा में दिया, उसके बाद चर्चाएं तेज हो गईं। लगातार हमने देखा बरेली में अब यहाँ पर तनाव की स्थिति है, कई जगह पत्थरबाजी की खबरें यहाँ पर सुनने को मिली। तो क्या इन सब के बीच यहाँ पर क्या बीजेपी मौका बुना पाएगी या फिर यहाँ पर सपा अपनी यादव वाली राजनीति, अपनी मुसलमानों वाली राजनीति और कहा जाए एक तरीके से जो बीजेपी के विपरीत चलती है, जो माहौल पहले हुआ करता था, क्या उसको फिर दोबारा अपनी तरफ बना पाएगी कि नहीं? इन सभी चर्चाओं के लिए आकाश हमारे साथ हैं। आ, अच्छी खासी जानकारी उनके पास उत्तर प्रदेश की राजनीति की है। 2019 से लगातार कहीं ना कहीं उन्होंने UP पर नजर रखी हुई है, क्योंकि सबसे ज्यादा फोकस वाला जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश ही है, क्योंकि वहां पर लोकसभा सीटों की संख्या देखा जाए तो अस्सी है और हमेशा से देखा जाता है कि ज़्यादातर प्रधानमंत्री जो चुन के आए हैं वो उत्तर प्रदेश से ही आए हैं और यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वाराणसी लोकसभा सीट से ही चुनकर आए हैं। तो ऐसे में सबसे पहला सवाल यहाँ पर आकाश से करेंगे कि क्या यहाँ पर yogi adityanath के बयान जो हैं, क्या वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए खतरा बन सकते हैं?
जी।
क्या वो बीजेपी के लिए खतरा बन सकते हैं? क्या यहाँ पर अब चुनाव से पहले उनको अपने बयानों पर काबू रखना चाहिए, क्योंकि एक धड़ा तो उससे खुश होता है लेकिन उससे ज्यादा कई लोग उन चीजों का बुरा मानते हैं और उपद्रव की स्थिति UP में होती है।
और वाकई में देखिए दौलत, yogi adityanath की जो छवि है वो कट्टर हिंदू की छवि है। आप देखिए कि जब से उन्होंने सत्ता संभाली है उत्तर प्रदेश के अंदर बदलाव देखने को मिले। अगर बात की जाए यहाँ पर क्राइम की, वो भी कम होता हुआ नजर आया। बुलडोजर बाबा के नाम से फेमस हुआ और देखिए कि उनकी इस प्रसिद्धि, इस काम को लेकर यहाँ मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक चर्चाएं हुई और हर कोई व्यक्ति अब बुलडोजर बाबा की तरह बनना चाहता है। आ, देखा जाए तो एक नेता यहाँ पर निकल के आए राजस्थान में जिनको उसी नाम से देखा गया। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो उत्तर प्रदेश की राजनीति है उस पर yogi adityanath एक बड़ा नाम है। pm modi के साथ हमेशा उनके मधुर रिश्ते दिखाए जाते हैं, लेकिन एक अंदर खाने की बातें आती हैं कि yogi adityanath pm modi के उतने खास नहीं जितने अमित शाह हैं। ऐसे में सवाल वाकई में बनता है कि क्या yogi adityanath मोदी के लिए खतरा बन सकते हैं? तो देखिए yogi adityanath मुखर स्वभाव के आदमी हैं, वो जब भी बातचीत की जाती है वो अपनी मुखरता से बात को रखते हैं, चाहे वो सदन हो, चाहे वो पब्लिकली हो, चाहे वो किसी डिबेट शो की बात हो, हमेशा से yogi adityanath अपनी बात को स्पष्ट रखते हैं। रही बात उत्तर प्रदेश के काम की, तो आप साफ तौर पर देख रहे हैं जहां उत्तर प्रदेश में हर दूसरे दिन गुंडा राज हुआ करता था, आज वहां पर शांति देखने को मिलती है। जहां हर दूसरे दिन हर बच्चा कट्टे लेकर घूमता था, वहां आज शांति दिखाई देती है। उत्तर प्रदेश में राम मंदिर जैसे बड़े काम हुए, ज्ञानवापी जैसे मामलों पर कार्यवाही चल रही है और जो न्याय की बात है वो की जा रही है। लेकिन जो एक गलत छवि आपने जिस तरह की जिक्र की वो बनती है यहाँ पर मुस्लिम समुदाय को लेकर। देखिए हिंदू समुदाय के लिए वो लगातार काम कर रहे हैं, कट्टर हिंदू छवि वाले हैं। ऐसे में एक नेता को एक छवि वाला होना कहीं ना कहीं गलत बताया जाता है, एक छवि होना कहीं ना कहीं नेता के लिए गलत साबित होता है। आप देखिए कि yogi adityanath हमेशा हिंदू पक्ष पर बात करते हैं, मुस्लिम पक्ष पर वो बातें कम रखते हैं, मुस्लिम पक्ष के बारे में कम बोलते हैं। जब उनसे पूछा जाता है कि आप आने वाले वक्त पर क्या सब कुछ बदल देंगे, सारे नाम बदल देंगे, तो वो बोलते हैं कि हाँ मैं सारे नाम बदल दूंगा। तो ये कहीं ना कहीं एक माइनस पॉइंट है बीजेपी के लिए, yogi adityanath के लिए, कि वो एक समुदाय को लेकर चलते हैं, जबकि देश के अंदर सारे समुदाय को लेकर चलने के लिए देश के प्रधानमंत्री खुद ये बात बोलते हैं, सबका साथ सबका विकास। तो ऐसे में yogi adityanath इसी मुद्दे पर पिसते हैं कि वो एक समुदाय को लेकर क्यों साधते हैं। मुस्लिम पक्ष पर हमेशा से उनके जो बयान रहे वो मुखर रहे, हमेशा से उल्टी प्रतिक्रिया देते आए, तो जो मुस्लिम समुदाय है वो उनको पसंद नहीं करता है। आप देखिए कई इंटरव्यूज में देखने को मिला कि जब उनसे पूछा गया कि yogi adityanath यहाँ पर मुस्लिमों के लिए कुछ नहीं कर रहे, तो लोगों का ये मानना है वाकई में yogi adityanath कुछ नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के लिए कर रहे हैं। तो ये बताते हैं कि कहीं ना कहीं बीजेपी में तमाम ऐसे नेता हैं जो हिंदूवादी हैं, लेकिन वो हिंदूवादी रहते रहते हैं मुस्लिमवाद की भी बातें करते हैं, मुस्लिम समुदाय को साधने की बातें करते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में जो मुख्यमंत्री बन के आए yogi adityanath, ये कहीं ना कहीं सिर्फ हिंदूवादी होने की वजह से बीजेपी को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकते हैं, इस पर कोई दो राय नहीं। देखिए 24 के चुनाव में आम लोगों की क्या मांगे हैं, या तो राम मंदिर पूरा हो जाए या जो ज्ञानवापी मस्जिद है उसको ना तोड़ा जाए। जो मुस्लिम पक्ष है वो इस बात की गुहार लगा रहा है ज्ञानवापी मस्जिद तोड़ी ना जाए, राम मंदिर पर लोगों की ये मांग थी कि राम मंदिर बन जाए।
हम्म।
तो दोनों पक्षों को लेकर चलना चाहिए और मुझे लगता है अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाले वक्त पर yogi adityanath बीजेपी को मुसीबतों पर डाल सकते हैं।
यहाँ पर एक दूसरी पार्टी है, लोकसभा के अनुसार देखा जाए तो सबसे बड़ी पार्टी जो बीजेपी के बाद है वो बीएसपी है 10 सीटों के साथ, लेकिन जो सपा जो एक्टिव है बीएसपी से ज़्यादा एक्टिव है, तो क्या सपा यहाँ पर आ, कई डिसीजनों को लेकर या फिर उनके बयानों को लेकर बीजेपी को 2024 में घेर सकती है?
जी।
क्या अगर बसपा और सपा साथ आ जाएं तो क्या यहाँ पर एक बड़ा काउंटर अटैक बीजेपी पर किया जा सकता है? क्या स्थिति आपको लगती है कि अगर सपा और बसपा एक साथ एक्शन में आ जाए?
और देखिए दौलत, बता दें उत्तर प्रदेश में बीजेपी के बाद मुझे नहीं लगता कोई इतनी बेहतर पार्टी है जो अभी बीजेपी को टक्कर अकेले दे सके। रही बात बसपा और सपा की आने की, तो देखिए इन दोनों का मनमुटाव बहुत पहले से चल रहा है। अगर आप देखें तो akhilesh yadav ये बताते हैं कि वो मायावती को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, लेकिन मायावती हैं जो ये नदारत करती हैं, इस बात को ना के बराबर मानती हैं कि akhilesh yadav ऐसा सोचते होंगे। देखिए मायावती अपने अकेले दल के साथ आना चाहती है, मायावती ये चाहती हैं कि वो चुनाव लड़ेंगी तो अकेले लड़ेंगी, किसी दल के साथ नहीं जाएंगी। akhilesh yadav जो उनका काम था, उनकी जो पार्टी थी, वो कहीं ना कहीं खत्म होती हुई नजर आ रही है। ऐसे में akhilesh yadav ये चाहते हैं कि किसी ऐसी पार्टी से जुड़ा जाए जो उनका कुनबा मजबूत कर सके। उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे कि बीजेपी के आने के बाद से जितनी पार्टियां थी, जितनी विपक्षी पार्टियां थी, वो लगातार समाप्त होती चली गई। समाजवादी पार्टी जो कभी उत्तर प्रदेश में जानी मानी पार्टी हुआ करती थी, सबसे बड़ी पार्टी मानी जाती थी, आज वो समाप्ति की ओर जा रही। तो ये अपने आप में सवाल खड़े करता है। हालांकि इसमें एक बात ये भी आती है कि मुलायम सिंह के जाने के बाद राहुल यहाँ पर akhilesh yadav के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है, लेकिन akhilesh yadav कहीं ना कहीं उस बात को बेहतर ढंग से रख नहीं पाए, निर्वहन पार्टी का नहीं कर पाए, मायावती को साधने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मायावती खुद उनसे पीछे हट गई। देखिए मायावती ने अपने शब्दों पर साफ कहा है वो किसी भी गठबंधन के साथ नहीं जाएंगी, वो अकेले चुनाव लड़ेंगी।
हम्म, हम्म, हम्म।
akhilesh yadav ये दावा ठोकते हैं कि वो मायावती को साथ ले आते, मायावती को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं। तो देखिए मायावती को भी ये पता है कि जैसी स्थिति इस वक्त देश में बनी हुई है, ऐसे में प्रधानमंत्री बनना शायद मुश्किल है और ऐसे में अगर किसी पार्टी के साथ जुड़े तो उनको भी कहीं ना कहीं मुसीबतें हो सकती हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर देखा जा रहा है कि मायावती ने किसी भी तरह के अलायंस के साथ जुड़ने के लिए मना कर दिया है, लेकिन UP की स्थिति देखी जाए तो अभी बीजेपी यहाँ पर काफ़ी सक्रिय और काफ़ी मजबूत नजर आ रही है। लेकिन कहीं ना कहीं चुनाव से पहले जो yogi adityanath के बयान है वो कहीं ना कहीं pm modi को बता सकते हैं, बीजेपी की छवि को कहीं ना कहीं यहाँ पर बना सकते हैं। हालांकि 22 जनवरी के बाद लहर यहाँ पर मोदी की लहर हो, लेकिन यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कभी भी कुछ भी बदलता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर धर्म की राजनीति अभी नहीं बल्कि देखा जाए तो कई दशकों से जोरों पर है और ऐसे में अगर बात धर्म की होगी तो वोट बैंक बदल भी सकता है और चुनावी नतीजे पलट भी सकते हैं। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।